Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि रेगुलर आठ बजे हमारा एक स्टडी प्लान आता है। आज भी हमारा एक तीस day study plan चल रहा है, उसका day-7 आज मैं लेकर आया हूं। आज के दिन में आपको किस प्रकार पढ़ाई करनी है और क्या आपको पढ़ना होगा अगर आपको एक अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज या नर्सिंग कॉलेज लेना है तो किस प्रकार आज का डे आपको फॉलो करना होगा और किस प्रकार आपको पढ़ाई करनी होगी। अगर आप इस तरीके से अच्छी तरीके से पढ़ाई कर पाते हो तो आपको हंड्रेड वन परसेंट है कि आपको गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज या एसएमएस जैसे बड़े कॉलेज मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, किस प्रकार इस प्लान को फॉलो करना है, आज के प्लान में आपको कौन-कौन सा टॉपिक, कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना है। अगर आप इस प्लान को डेली फॉलो करते हो तो आप सभी गवर्नमेंट एसएमएस नर्सिंग कॉलेज अवश्य मिलेगा। इस प्लान में आपको डेली छः घंटे पढ़ने होंगे। कितने दोस्तों? छः घंटे पढ़ने होंगे। बस इतना अपन अगर अभी पढ़ते हैं तो अपना सिलेक्शन ज़रूर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जल्द ही आपके लिए टेस्ट सीरीज स्टार्ट होने जा रही है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री में आपको टेस्ट करवाए जाएंगे। रेगुलर PCB का टेस्ट रहेगा आपका इसी चैनल पर। तो आप अभी से अपने फ्रेंड्स को बता दो और उनको अभी से अब बता दो कि अब तैयारी में लग जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों, आगे हम बात करते हैं। अगर इस, इस प्लान में आपको बताया जाएगा कि कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना, पूरे दिन में क्या टास्क आपको कंप्लीट करना है, सारी जानकारी आपको दी जाती है, ठीक है। तो अब भी चैनल को जाकर सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लीजिए अगर आप नए हो तो। Study with देव सपनों की उड़ान में आपका स्वागत है। एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। दर्द सबके एक से नहीं मगर हौसले सबके अलग-अलग हैं। कोई, कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। ज़िंदगी खेलती भी उसी के साथ है मेरे प्यारे दोस्तों, जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। दर्द सबके एक से है मगर हौसले सबके अलग-अलग। कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। ध्यान रखना दोस्तों कि ज़िंदगी ऐसे खिला-, के साथ खेलती है जो खिलाड़ी अच्छा होता है। और दर्द सबके सेम होते हैं, दर्द सबके सेम होते हैं मगर हौसले सबके अलग-अलग होते हैं। मतलब सबके अलग-अलग टारगेट होते हैं, मतलब अलग-अलग उनका हौसला होता है, अलग-अलग उनकी मोटिवेशन होता है। कोई हताश होके तो रुक जाता है और कोई संघर्ष करे, कोई मतलब लड़ाई करके मतलब उसमें जीत के वो निखर जाता है, ठीक है। आज बात करते हैं हम आगे, तो आपका फोर्टीन नवंबर और day-7 आज का अपना है। तो इसमें मैं आपको क्या बताऊंगा कि अपना जो प्लान है उसमें चेंजेस है ही सही, क्योंकि आपका एग्जाम डेट वगैरह फिक्स हो चुकी है, एप्लीकेशन फॉर्म कल से भरना स्टार्ट हो जाएंगे, तो आपको पूरी प्रोसेस बताई जाएगी। तो आपको डेली कम से कम छः घंटे तो पढ़ना ही होगा।
हेलो बच्चों, अगर आपको English बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने English इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज। Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
और अब आपके लिए टेस्ट सीरीज जल्द स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों आपके पास समय कम है तो इस प्लान को ज़रूर फॉलो करें अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। अगर ये प्लान आपने फॉलो कर लिया तो 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों आज के प्लान में ये भी बताया जाएगा आपको कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं और कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट, सारी जानकारी आपको इस प्लान में दी जाती है। चलिए दोस्तों तो करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको इनकी पीडीएफ या कोई भी क्लासेस देखनी हो तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप वहां जाकर उन पीडीएफ से लिंक्स को देख सकते हैं क्योंकि वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड रहते हैं। ठीक है, तो चलिए अब किसकी बात करते हैं, biology. सबसे पहले biology में जो अपना चैप्टर आता है बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर है, अकेला चैप्टर 4 नंबर का, बहुत ईजी और बहुत शानदार चैप्टर है जो अकेला आपको 4 नंबर का स्कोर या 4 क्वेश्चंस को लेके बैठा रहता है। ये अकेला चैप्टर ऐसा है जो 4 क्वेश्चंस को लेके बैठा हुआ है। इसमें आपको पढ़ना क्या है, बायोटेक्नोलॉजी में क्या होता है उसका थोड़ा सा परिचय और कुछ वैज्ञानिक्स के नाम हैं जो अगर उसमें दे रखे हैं आपके बुक्स वगैरह में तो वैज्ञानिक्स के नाम आपको पढ़ लेने हैं। जेनेटिक्स इंजीनियरिंग की खोज किसने की थी, इसमें कौन-कौन सी विधियां होती है और क्या-क्या उपकरण काम आते हैं, जैसे कि उपकरणों के नाम आपको बताना पूछ सकता है तो उपकरणों के बारे में थोड़ा-थोड़ा आपको पढ़ लेना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना दोस्तों। ज़्यादा आप इस चैप्टर को अगर पढ़ने बैठोगे पूरा चैप्टर तो 2 घंटे में आप सुपर पीसेस को पढ़ सकते हो। एंजाइम वाहक, सॉरी एंजाइम पढ़ना है आपको। एंजाइम कौन कौन से, जैसे लाइगेज एंजाइम हो गया, प्रतिबंध रेस्ट्रिक्शन एंजाइम हो गया, इन एंजाइम्स के बारे में पढ़ना है कि कौन सा एंजाइम क्या काम आता है, तो एंजाइम्स के बारे में पढ़ लेना है। वाहक, वाहक में आपके प्लाज्मिड आ जाएंगे, जीवाणुभोजी आ जाएंगे, कोस कोस्मिड आ जाएंगे, ये सभी आपको पढ़ लेना है। तो आपको इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है प्लाज्मिड, जीवाणुभोजी, इन सब के बारे में हल्का फुल्का आपको पढ़ लेना है कि इनमें प्लाज्मिड में कितने ये होते हैं, कितनी जगह स्थल होते हैं जहाँ पर जुड़ते हैं, जीवाणुभोजी क्या काम करता है, जीन बैंक, जीन बैंक क्या होता है, ये चीज़ें आपको एक तो पढ़नी है। पादप ऊतक संवर्धन पढ़ना है आपको, पादप ऊतक संवर्धन के संवर्धन के प्रकार पढ़ने हैं, इसके चरण पढ़ने हैं, संवर्धन की उपलब्धियां, इससे हमें क्या फ़ायदा होता है, इस पादप ऊतक संवर्धन से क्या-क्या उपलब्धियां, क्या-क्या फ़ायदे हमें प्राप्त हुए हैं। पार्जनी पादप, पार्जनी पादप क्या होते हैं, इनके किस प्रकार बनाया जाता है, इनसे हमें क्या प्रॉफिट है। इसी प्रकार आनुवंशिक रूपांतरित पादप जिन्हें बोला जाता है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप फसलें, इनको किस प्रकार प्राप्त किया जाता है, जैसे कि अपने जो जेनेटिकल जी ओ एम जो प्लांट्स है या जी एम फसलें हैं, इनको किस प्रकार बनाया जाता है, इनसे क्या फ़ायदा होता है और किस प्रकार नहीं होता। इसी में आता है आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, ये भी आपको पढ़ना होगा, यानी कि आनुवंशिक रूपांतरित खाद्य जो होता है उसको भी पढ़ना अनिवार्य है। तो इसमें क्या रहता है क्या नहीं रहता, ठीक है दोस्तों। तो ये आज का बायोलॉजी का प्लान है, आपको इस प्रकार इसको फॉलो करना है। इसमें बस आज का चैप्टर आपके यूनिट फोर्थ है जो पूरी कंप्लीट हो जाएगी और चार नंबर की यूनिट है, तो इसको ज़रूर आप करना। आगे चलते हैं अपना सब्जेक्ट की ओर। अपना सब्जेक्ट है फिजिक्स। फिजिक्स में आज वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर में लेकर आया हूँ, जिस चैप्टर से आपके एवरी ईयर मिनिमम तीन क्वेश्चंस आते हैं, हो जाए चार क्वेश्चन भी आ जाए, लेकिन मिनिमम तीन क्वेश्चंस इस चैप्टर से आते हैं, जिसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक्स। इसमें आपको आज क्या पढ़ना है, इसमें आपको ऊर्जा बैंड के बारे में यहाँ लिखना थोड़ा सा, ऊर्जा बैंड था, ये फर्स्ट वाला ऊर्जा बैंड है, ऊर्जा बैंड के बारे में आपको पढ़ना है। अर्धचालकों और चालकों का वर्गीकरण आपको करना है। अर्धचालकों में अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक के बारे में अपन को पढ़ना है। और जो अर्धचालक होते हैं, अर्धचालकों में अशुद्धियाँ वगैरह, ये पॉइंट इसमें छूट गया, तो अशुद्धियाँ किस प्रकार पी पी, पी प्रकार की अशुद्धियाँ, एन प्रकार की अशुद्धियाँ आपको उसमें वो भी पढ़नी है। उसके बाद आपको पढ़ना है पी एन संधि डायोड, पी एन संधि डायोड के क्या काम है और उत्क्रम और अग्र और उत्क्रम अभिनीति आपको पढ़नी होगी। जीनर, जीनर डायोड अपन को भी पढ़ना होगा, ठीक है। तो देखना दोस्तों क्या क्या पढ़ना है आपको, और अर्ध ऊर्जा बैंड पढ़ना है आपको, अर्धचालक और चालकों का वर्गीकरण किस प्रकार इनको चालकता पर आधार इनको वर्गीकृत किया हुआ है, अर्धचालकों का अल्पसंख्यक क्या होते हैं, बहुसंख्यक क्या होते हैं, और इसके साथ साथ आपको पी प्रकार और एन प्रकार की अशुद्धि यानी कि त्रिसंयोजी और पंचसंयोजी अशुद्धियों के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। पी एन संधि डायोड, उत्क्रम और अग्र अभिनीति और जीनर डायोड के बारे, जीनर बंजन, यहाँ पे जीनर यहाँ है और बंजन नीचे, जीनर बंजन के बारे में अपन को पढ़ना है। पीएन संधि डायोड का अग्र अर्ध तरंग, अर्ध और पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में, यानी कि जो पीएन संधि डायोड है उसका उपयोग अर्ध या पूर्ण, पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में उपयोग किस प्रकार होता है। आज बस इतना ही आपको पढ़ना है फिजिक्स में। जो इसका कुछ पेंडिंग पार्ट्स है उसको और जो कम्युनिकेशन वाला यूनिट है उसको दोनों को मिलाकर अपन कल वाले प्लान में ऐड करेंगे, ठीक है। तो आज के प्लान में आपको इतना ही पढ़ना है। आज इतना काफ़ी, अगर आज इतना पढ़ लेते हो तो आप अपना टारगेट अचीव कर लोगे। आज के दिन का जो आपका टारगेट रहेगा वो अचीव हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी जानकारी थी आपको। अगले सब्जेक्ट की ओर हम बढ़ते हैं, उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर दीजिए और अभी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए जो परेशान हो रहे हैं कि किस प्रकार प्रिपरेशन करें, तो उन सभी फ्रेंड्स के पास अभी इस वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए आप सभी, ठीक है। तो चलिए अगले सब्जेक्ट की ओर हम बढ़ते हैं। अगला सब्जेक्ट है आपका chemistry. Chemistry की हम बात करते हैं तो chemistry में आज हमारी जो यूनिट्स रहने वाली है, यूनिट्स 9 रहेगी अपनी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। दो नंबर इससे एवरीवेयर आते हैं। एक क्वेश्चन तो मैं बता दूं कहाँ से आएगा, अभी बता दूंगा आपको। दो नंबर इस क्वेश्चन से हंड्रेड वन परसेंट आएंगे। तो इसमें आपको क्या पढ़ना है, लिगेंड पढ़ना है और उनका वर्गीकरण पढ़ना है। जैसे कि ई एन हो गया, ये सारे जो लिगेंड्स थे, लिगेंड्स के बारे में आपको पढ़ना है, कौन कौन सा लिगेंड है और इसमें उनका वर्गीकरण किस प्रकार हो रखा है। इसके अलावा आपको पढ़ना है उपसहसंयोजन संख्या, यानी कि कोऑर्डिनेशन जो नंबर होते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर आपको पढ़ना है। समन्वय मंडल आपको पढ़ना है। उपसहसंयोजन यौगिकों का आईयूपीसी नेम, आईयूपीसी नेम यानी कि आपको एक क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट कहाँ से आने वाला, आईयूपीसी नेम से आना। जितने भी आपके चैप्टर्स में, अपनी बुक्स में या आपके पास जितने भी आईयूपीसी नेम है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के हैं, तो सारे नाम रट लेना या उनको निकालना सीख लेना, क्योंकि आईयूपीसी नेम हंड्रेड वन परसेंट आपका आएगा। कौन सा आईयूपीसी नेम हंड्रेड वन परसेंट आने वाला है। इसके अलावा एक क्वेश्चन तो आईयूपीसी नेम का हो गया सौ परसेंट। एक क्वेश्चन समावयवता, समावयवता से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी है समावयवता, लेकिन आईयूपीसी नाम नेम हंड्रेड वन परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है कि आईयूपीसी नेम आपसे पूछा जाएगा। तो ये तो हुआ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का कुछ पार्ट्स। आगे जो कुछ पार्ट्स हैं वो है आपका संक्रमण धातु में अवयव और संकुल के रंग, रंग यानी कि जो संक्रमण धातु आएगी, क्योंकि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में अपन संक्रमण धातु के बारे में पढ़ेंगे, तो संक्रमण धातु तथा अवयवों के बारे में तथा संकुल के, संकुल के रंग, संकुल जो होता है अपना कॉम्प्लेक्स, उसके रंग के बारे में अपन को देखना है, कौन सा रंग होगा कौन से संकुल का। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। यहाँ से फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन है कि ये क्वेश्चन आ सकते हैं। इनका स्थायित्व, जो आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, इनका स्थायित्व किस प्रकार होता है और इनके स्थायित्व को कौन प्रभावित करने, करने वाला कारक है, तो उस प्रभावित करने वाले कारक का भी नाम आपको याद होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। इसके साथ साथ ही यौगिकों के महत्व, यौगिकों का क्या क्या महत्व है, कौन से यौगिक किस प्रकार महत्वपूर्ण है और क्या महत्व किसका है, तो ये चीज़ें आपको आज के इस सेशंस में पढ़नी। आज का जो टास्क आपका ये यही रहने वाला है। तो दोस्तों आपको आज के जो ये स्टडी प्लान था ये कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक मत करना, एक काम करना, अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करना जिनकी थोड़ी सी हेल्प हो जाए और वो भी सिलेक्शन ले सके, आप साथ में नर्सिंग कर सको, तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इसे शेयर करना। Thanks everyone. अगर प्लान कैसा लगा फीडबैक ज़रूर देना। अगर आपको मिलते हैं जो क्लासें होती है डेली क्लासें ज़रूर अटेंड किया करो। बायो फिजिक्स की जो क्लास होती है इंपॉर्टेंट क्लास आपके लिए रहती है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।